नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Sameer Singh garden में। और आज हम बात करेंगे गुलदाउदी के हजारी पौधे की, जो कहते हैं 1000 फूल 800 फूल आता है। ये देखिए वो पौधे ये हैं और इनके जो एक्चुअल पौधे देखेंगे छोटे छोटे, तो ये देखिए ये छोटे पौधे हैं जो ऐसे पौधे लगते हैं, ये सिंगल पौधे इस तरह के होते हैं। और इनको हमने लगभग 1 से 1.5 महीना पहले लगा दिया था और 1.5 महीने में देखिए ये जो सिंगल पौधे हैं इतनी ग्रोथ इनकी हो गई है। अब आप देखिए कि ये हमने 6 इंची के गमले में लगाया था। 6 इंची के गमले से हम जो है 8 से 10 इंची के गमले में इनको ट्रांसफ़र करेंगे। क्यों करेंगे इसका भी कारण जानिए। इसका कारण ये है कि ये इसके लिए अब जगह जो है वो सफिशेंट नहीं रह गई है। तो 1000 फूल जिसने देना है तो 1000 फूल के लिए जगह और न्यूट्रिशन भी ज़्यादा चाहिए। तो इसको 8 से 10 इंची का गमला हम देंगे और प्रॉपर इसको न्यूट्रिशन, जैसे अभी तक आप देखिए कि 1 से 1.25 महीने में 1.5 महीने में इस तरह की जो ग्रोथ हो गई है प्लांट की, तो इसी तरह से आगे होनी है। और इसके साथ ही साथ क्या करना है कि आपको लगाते टाइम खाद देना है बढ़िया, और फिर पिंचिंग। ये देखिए पिंचिंग क्या करेंगे, जैसे ये 3 ब्रांच है इसकी हम पिंचिंग, ये देखिए कईयों में कली जो है आनी शुरू हो गई है, तो उसको हमें पिंचिंग कर देना है। पिंच कर देंगे तो वो कली जो थी वहाँ से रुक जाएगी। आप देखेंगे हमारे वीडियोज़ में कि एक एक गमलों में हज़ारों फूल भरा हुआ होता है। तो उसका जो हज़ारों फूल लेने का तरीका है वो सीक्रेट मैं आप लोगों को आज शेयर कर रहा हूँ कि आपने पहले छोटे गमलों में लगा दिया, छोटे गमलों में जब हो गया तो आपने इस तरह की कंडीशन में, अब मैं आपको दिखाता हूँ इस तरह की कंडीशन में क्यों शिफ्ट करना पड़ता है। ये देखिए ये हमने गमला लिया और इसको हम क्या करेंगे, बड़े आराम से इसको थोड़ा थोड़ा प्रेस करेंगे। इसीलिए प्लास्टिक में लगाया जाता है क्योंकि मिट्टी के गमले में करेंगे तो इस तरह हम निकाल नहीं पाएंगे। और बड़े आराम से हम इसको ऐसे पकड़ेंगे कि ये टूटे ना, और इसको पीछे से ठोकेंगे तो ये देखिए अब क्या है दोस्तों कि ये देखिए अब इसकी जड़ें जो है बिल्कुल गमले की दीवारों पे आ गई थी। गमले की दीवारों पे जब जड़ें आ जाएंगी, हीट पड़ेगा, इसको बढ़ने की जगह नहीं मिलेगी, तो नेचुरल सी बात है पौधा की ग्रोथ जो है रुक जाएगी, अच्छी ग्रोथ नहीं होगी। तो ये देखिए अब हमें क्या करना है इसको कि इससे हम 8 से 10 इंची का गमला लेंगे और उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। ये हमने लिया गमला और इसमें थोड़ी मिट्टी हमने नीचे रख ली है, जो कि देखिए बिल्कुल हमारा जो अपना लीफ कंपोस्ट है और बाकी चीज़ें हैं मिली हुई हैं, एकदम रिच है। काली सॉइल आपको दिखाई दे रही है और इतनी भुरभुरी दिखाई दे रही है। तो इसको हमने कुछ डाला इसमें और इसको हम आपके देखेंगे अब ये ज़्यादा ऊंचा आ रहा है, तो इसको क्या करेंगे हम, इसको 2 मुट्ठी हम निकाल देंगे। ये देखिए ये 2 मुट्ठी हमने निकाल दिया और फिर हम इसको ऐसे डाल देंगे। अब हमारा ये बिल्कुल सिचुएशन ठीक है। अब जो जड़ें हैं उनके चारों साइड में थोड़ा थोड़ा हमने ये मिट्टी जो नॉर्मल हमने बनाई है वो डाल देनी है, थोड़ी डाल दी हमने। इसके बाद हम डालेंगे जो एक हमने मिक्सचर तैयार किया हुआ यूनिक हमारा, जो इसके फूलों के लिए बहुत ज़बरदस्त है। तो ये देखिए ये हमने दो मुट्ठी, मात्र दो मुट्ठी इसके अंदर डाल दिया। अब ये चला गया। अब फिर से हम इसकी जो मिट्टी है इस तरह से डाल लेते हैं। इसको थोड़ा सा इसको हिला देंगे ताकि ये जो सेटल होना है वो सेटल हो जाए। अब हमारा ये गमला तैयार है। अब आप देखेंगे कि एक महीने में हमारी ये ग्रोथ हुई और अगले एक महीने में आप इसी पौधे को पहचान नहीं पाएंगे। ये देखिए पीछे भी हमने कुछ अभी लगाया है, ये सभी के सभी जो है 9-10 इंची के गमलों में हमने शिफ्ट कर दिया है। तो ये एक महीने में, अगले एक महीने में बहुत अल्टीमेट इसकी ग्रोथ हो जाएगी। अक्टूबर आते आते इसकी हम पिंचिंग 2 बार कर चुके होंगे, क्योंकि जो अभी लगा रहे हैं, अब देखिए जैसे कली बननी शुरू हुई है, इनमें भी कली बन रही है। जैसे कली बन रही है तो उनको हमने इस तरह से पिंच कर देना है। अब हमें फर्टिलाइज़र कब देना है? फर्टिलाइज़र हम इसकी अब सॉलिड जो है एक आध बार डालेंगे, नहीं तो लिक्विड फर्टिलाइज़र पे चलाएंगे, क्योंकि जड़ें आपने देख ली है। अगर इसको हम खोदेंगे तो क्या होगा, जड़ें कटेंगी, तो इसीलिए एज it is shift कर दिया। अब हम लिक्विड फर्टिलाइज़र इसके ऊपर रखेंगे और वो डालेंगे हम 20 से 25 दिन में एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र डालेंगे, और 15 से 20 दिन में जैसे ही इसकी कली निकलती है वैसे ही हम इसको कली को तोड़ दिया करेंगे, तो उसको पिंचिंग कहते हैं। और ये फिर जो है हजारी पौधे हमारे कन्वर्ट हो जाएंगे हज़ार फूल में। तो ये सीक्रेट जानकारी मैंने आपको दी है, आप इनको फॉलो करिए जिस तरह से बताया है, और आप भी हमारी ही तरह एक एक गमलों में हज़ारों फूल ले सकते हैं दोस्तों। लेकिन उसके लिए फर्टिलाइज़र का खास ख्याल रखना है। अगर कोई दिक्कत है, फर्टिलाइज़र नहीं है या नहीं मिलता है, तो हमारे दिए गए WhatsApp नंबर पे आप ले सकते हैं। गुलदाउदी स्पेशल के नाम से फर्टिलाइज़र हम देते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, Like करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।